गुद आप्टरों गाईज मैं आज तुम लोग को स्क्रैच कैसे डाउनलोड करते हैं वो सिखाऊंगा तो जैसे हम लोग को पता है स्क्रैच में हमें प्रोजेक्ट बनाना है तो सबसे पहले आप कूगल पे टाइप करेंगे स्क्रैच मैंने पहले से टाइप करके रखा हुआ ठीक है जैसे स्क्रैच टाइप करेंगे सबसे पहले लिंक आएगा तो यहां पर देख रहोगे कि यहां पर डाउनलोड लिखा हुआ है यह डाउनलोड कर लो मैं बताउंगे यह software online भी चलता है same to same और offline भी चलता है लेकिन जिसके गहर में अगर net की दिक्क当 है net नहीं है proper और बाहर जाके डाउनलोड करना पड़ता है Hotopोट से डाउनलोड करना पड़ता है मोबाइल चला के तो उसके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप आफ-लाइन वर्जन इसका डाउनलोड कर लो और जैसे कि यहां पर विंडोस पर पहले से अगर इस पर आप क्लिक करोगे तो आपका यह देखिए डाउनलोड होना चलू हो गया है तो मैं नहीं करूंगा क्योंकि मेरे पास अल्रेडी है तो मैंने से कैंसल कर दिया है और जब यह डाउनलोड हो जाएगा तो आपके पास कंट्रूल जी दबाएगा कंट्रूल जी ओके कंट्रूल जी जब रगाएंगे तो आप डाउनलोड सेक्शन पहुंच जाएंगे और जैसे कि मैं इसमें कर दूंगा शोइंग फोल्डर्स शोइंग फोल्डर्स में यहां पर आपका आएगा ठीक है तो मैं आपको वो जो स्क्रैच कर मेरा डाउनलोडड सॉप्ट्वेर है वो उस पर लेकर चलता हूं जैसे मेरा आफ लाइन है यह पूरा एप है तो यह ओपन कर रहा हूं थोड़ा टाइम लगता है ओपन होने में यह न्यू वर्जन है स्क्रैच का मेरे पास ओल्डर वर्जन था उस पर कुछ फाईलें ओपन नहीं हो रहे थी तो मैंने न्यू वर्जन इसका डाउनलोड कर रहा है और थोड़ा सा टाइम लेगा इसको ओपन होने में और यह के पास नेट की कोई दिक्कत नहीं है और और यह आउनलाइन यह आफ लाइन आप नहीं डाउनलोड करना चाहता है तो उसके लिए भी मैं बता देता हूं आप गूगल पर जब स्क्राश टाइप करोगे तो यह लिंक आएगा आप इस पर क्लिक कर दीजे, ठीक है इसक्राश की साइट ओपन हो जाएगी और यहाँ पर देखेंगा create लिखा हुआ है create अगर आप create पर click करेंगे तो भी वह विल्कुल वैसे ही जैसे app खुलता है वैसे ही खुल जाएगा और यह online जलता है ठीक है और इस पर जब आप कुछ भी codes बनाएंगे तो file पर save कर दिजे save ना अगर on net आप save करना चाहते हो तो net पर save हो जाएगा उसके लिए आपको यहाँ पर id बनानी पड़ेगा जैसे मैंने बना के रखी है उस पर प्लिक कर देना तो id verify हो जाएगी कोई दिकत नहीं आगी चलाने में फाइल में यह दोनों तरीके से save कर सकता है online आपको cloud में save करना चाहते हैं तो cloud में भी save हो जाएगा और आप अपने computer पर save करना चाहते हैं तब भी save हो जाएगा जैसे इस पर ठीक है यह आपकी एक untitled file ऐसे डाउनलोड हो जाएगी ठीक है तो अब ठीक है तो यह next वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप जब तक यह डाउनलोड कर लो और फिर मैं बताऊंगा कि आगे क्या करना है ठीक है मिलते हैं next वीडियो में